इस वक्त की बड़ी खबर, दोषी मुकेश को सुप्रीम कोर्ट से झटका। तो ये बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। तो बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दोषी मुकेश सिंह को झटका दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने दया याचिका के खिलाफ अर्जी को खारिज किया। आपको बता दें कि दोषी मुकेश ने ये दया याचिका लगाई थी, जिसे अब सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। मुकेश ने राष्ट्रपति की दया याचिका खारिज करने के बाद सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। फैसला जल्दबाजी में नहीं लिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर इस याचिका को खारिज करते हुए ये दलील दी है कि फैसला जल्दबाजी में नहीं लिया गया है। तो राष्ट्रपति ने सभी दस्तावेज देखकर ये फैसला लिया है। सभी चार दोषियों को 1 फरवरी को फांसी होनी और लगातार अपने बचाव में एक के बाद एक पैतरे जो इन दोषियों की तरफ से अपनाए जा रहे हैं। लेकिन अब एक और बड़ा झटका यहां पर मुकेश को, क्योंकि इससे पहले राष्ट्रपति की तरफ से दया याचिका को खारिज कर दिया गया था, जिसके बाद मुकेश सिंह ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। दलीलें रखी गई थी अपने बचाव में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह माना है कि राष्ट्रपति ने जो फैसला दिया वो फैसला तमाम दस्तावेजों को पढ़कर दिया गया है, जल्दबाजी में ये फैसला नहीं लिया गया। तो फैसला जल्दबाजी में नहीं लिया गया। बड़ी खबर इस वक्त की आपको हम बता रहे हैं, तो 1 फरवरी को इन दोषियों को फांसी दी जानी और उससे पहले लगातार अपने बचाव की कोशिश में ये जुटे हुए हैं दोषी। तो सभी चार दोषियों को 1 फरवरी को फांसी होनी है और फांसी के फंदे तक जो लगातार समय है वो आगे बढ़ता जा रहा है, लेकिन उससे पहले तमाम दलीलें यहां पर अपने बचाव में रखी जा रही। लेकिन सवाल ये कि क्या इस याचिका के खारिज होने के बाद अब निर्भया के दोषियों की फांसी की जो सजा है, जो उसको अमली जामा 1 फरवरी को पहनाया जाना है, क्या वो पक्का है? तो सभी चार दोषियों को 1 फरवरी को फांसी होनी है। मुकेश सिंह ने दया याचिका खारिज होने के बाद सुप्रीम कोर्ट का रुख किया, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से भी दोषी मुकेश को सुप्रीम झटका लगा है। तो निर्भया के गुनहगार मुकेश की याचिका सुप्रीम कोर्ट से खारिज हो चुकी है। ये बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको दे रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि कोई सबूत नहीं कि प्रासंगिक दस्तावेज राष्ट्रपति के सामने नहीं रखे गए थे। मुकेश ने अपनी दया याचिका खारिज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में ये अर्जी जो है वो दाखिल की थी, जिसे अब सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया है। तो यहां पर आपको बता दें कि जो दया याचिका राष्ट्रपति के सामने दोषी मुकेश सिंह की तरफ से लगाई गई थी, उसमें उस याचिका को खारिज होने के बाद सुप्रीम कोर्ट का रुख किया गया था और इसमें ये दलील जो है वो मुकेश सिंह के वकील की तरफ से रखी गई थी कि कोई दस्तावेज वो नहीं रखे गए।